तो इधर चलिए बनाते हैं मिल्क पाउडर से बहुत ज़्यादा टेस्टी सी मिठाई। तो उसके लिए हम करेंगे क्या, पैन ले लेंगे, उसमें डाल देंगे एक स्पून घी, ज़्यादा नहीं, एक स्पून डालेंगे अभी। उसके बाद इधर डाल देंगे शक्कर, और शक्कर डालने के बाद ना आपको इधर क्रिमलाइज नहीं करना है, ये आपको इधर मेल्ट नहीं करना है, इधर ना आपको बूरा जैसे बना देना है, जैसे बूरा हो जाता है ना शक्कर का, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो करना क्या, इधर पानी डाल देना है आपको थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, एक दो स्पून, और इसको आपको कंटिन्यूस चलाते रहना है। क्रिमलाइज कैसे होता है, अगर आप घी नहीं डालोगे तो वो जल्दी से मेल्ट हो जाता है, अगर आप घी डालोगे ना तो वो मेल्ट नहीं होगा, क्योंकि घी और शक्कर मेल्ट नहीं होता है। तो ये देखिए कितने जल्दी से ये एकदम बूरा जैसा हो गया, सूखा सूखा हो गया ना। बस ऐसे ही आपको करना है। एक बार इस तरीके से आप बनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छे से टेस्टी मिठाई बन जाती है। अब इधर करेंगे क्या, हाफ स्पून ले लेंगे, हाफ कप ले लेंगे इधर दूध। और दूध डालने के बाद ना इधर हम चलाते रहेंगे, मेल्ट कर लेंगे शक्कर को। अब जल्दी से ये मेल्ट हो जाएगी शक्कर दूध डालने के बाद। जब मेल्ट हो जाएगी ना तो इसमें फिर हम और भी चीजें ऐड करेंगे। तो ये देखिए मेल्ट होने लगी है शक्कर, थोड़ा थोड़ा सा भी बचा हुआ है। तो ये देखिए मेल्ट हो गया। अब इधर ले लेंगे हम दो मिल्क पाउडर, एक कप ले लेंगे मिल्क पाउडर, इसको मिक्स कर लेंगे और इसमें हम डाल देंगे ये दो स्पून डाल देंगे कोकोनट पाउडर और थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे, करीबन हाफ स्पून छोटे वाले स्पून में, और इसको हम मिक्स कर लेंगे। तो इधर ना मिक्स करने के लिए आपको गैस को मीडियम फ्लेम में करना है, वरना ये बहुत ही जल्दी से गुठलियाँ इसमें पड़ जाएंगी। तो इसको ना आपको मिक्स करना है अच्छे से, और आप देखेंगे कि बहुत ही जल्दी से ये गाढ़ा होने लगेगा, एकदम डो जैसा हो जाएगा। तो इधर ना आपको थोड़ा सा घी डाल देना है, एक स्पून और घी लगेगा बस, ज़्यादा नहीं। तो अभी नहीं डालेंगे, जब चिपकने लगता है ना जब हम इसमें घी डालेंगे। तो ये देखिए गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। तो अब इसमें हम डाल देते हैं घी थोड़ा सा और इसको हम मिला लेते हैं, मिक्स कर लेंगे। तो अगर आप नॉन स्टिक पैन ले रहे हो ना तो उसमें घी डालने की आपको ज़रूरत नहीं है अलग से, बट मेरे इसमें चिपक रहा था तो इसलिए मैं थोड़ा सा घी और डालूंगी, वरना एक स्पून जो स्टार्टिंग में डाले हो ना बस उतने में ही हो जाएगा अगर आप नॉन स्टिक पैन यूज करोगे तो, क्योंकि ये मिल्क पाउडर है तो ये चिपकता है बहुत ही झटपट से। तो ये देखिए और थोड़ा सा हम गाढ़ा करेंगे, ज़्यादा नहीं, हल्का सा। बाकी ये ठंडा होने के बाद और भी गाढ़ा हो जाएगा, अपने आप से डो जैसा बन जाएगा ये। तो बस अब इधर हम करेंगे क्या, गैस को इधर हम बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे।
तो ये ठंडा होने के बाद आप देख रहे हो कितना ज़्यादा टाइट हो गया है, एकदम डो जैसा। तो अब हाथों में हम करेंगे थोड़ा सा घी लगा लेंगे जिससे चिपके नहीं, हम पेड़े बनाएँगे। आप इसमें मिठाई या लड्डू मतलब बना सकते हो। तो मैं इधर ना ऐसे पेड़े बना लूँगी। तो ये देखिए, अब इसमें हम डिज़ाइन देने के लिए ना करेंगे क्या, जो हम छन्नी होती है जिसे पकौड़े वगैरह फ्राई करते हैं मतलब निकालते हैं ना तेल वाला, बस उससे हम ऐसे डिज़ाइन बनाने वाले, बहुत ही सुंदर सी डिज़ाइन बन जाएगी। ये देखिए तो ये थोड़ा सा हल्का सा बना है, मैं एक और दिखाती हूँ आपको डार्क वाला। तो इसमें हम करेंगे क्या ना, बादाम चिपका देंगे। तो ऊपर से मैं बादाम चिपका देती हूँ जिससे थोड़ा सा और अच्छा लगे देखने में। और मैं आपको एक और दिखाती हूँ, उसमें थोड़ा सा डार्क दिखेगा ज़्यादा दबाने से। तो अगर आप बादाम भी नहीं चिपकाओगे ना तो और अच्छा लगेगा और अच्छे से डिज़ाइन दिखेगी। तो ये देखिए कितनी अच्छी डिज़ाइन बन गई है। तो सारे हम ऐसे ही पेड़े बना लेंगे। दिख रही है ना पूरा मार्केट जैसा। तो बस ऐसे ही हम सारे पेड़े बना लेते हैं। तो ये देखिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी हुई थी, आप झटपट से इसको बना सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगे ना तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Okay friends, bye, take care.